Monica O my darling आ चुकी है काफी इंतजार के बाद। स्टोरी बिना टाइम वेस्ट करते हुए पहले 20 मिनटों में ही मेन पॉइंट पे आ जाती है। इसे देखने से पहले एक चीज समझ लो कि इस मूवी में एक्टर्स की नहीं, कैरेक्टर की बात कर रहा हूँ। हर कोई एक से बढ़कर एक है। ये तो पता ही होगा कि ये कहानी किसके ऊपर है, नहीं पता है तो ये कहानी है एक लड़की की murder की, और इस murder के पीछे छुपे हुए राज क्या हैं ये मूवी में देखने मिलेगा। जैसा कि हमने ट्रेलर में देखा था, ये तीन लोगों को ब्लैकमेल कर रही है और ये तीनों मिलके इसका murder करते हैं। तो भाई हुआ यही जो मैंने सोचा था। स्पॉइलर है इसलिए बता नहीं रहा हूँ। स्टार्टिंग होती है सारे कैरेक्टर का बेस बना के, फिर शुरू होता है इनका मास्टर प्लान। अब वो कितना फुल प्रूफ है वो तो मूवी देख के ही पता चलेगा। मूवी बोर बिल्कुल नहीं करती है, कुछ भी टाइम वेस्टिंग नहीं है, बहुत इंटरेस्टिंग है। इसके बैकग्राउंड म्यूजिक के साथ बैकग्राउंड में जो गाने बजते हैं वो काफी सूटेबल है सिचुएशन को। और जो सबसे बड़ा ट्विस्ट है वो हिला के रख देगा कि भाई अब क्या करेंगे ये लोग, और हुआ क्या था। फिर बीच में एक नॉनसेंस वाला पार्ट भी आता है जो नॉनसेंस है लेकिन फिर भी इंटरेस्टिंग है और बहुत ही फनी है। और इस नॉनसेंस के बाद ना फिल्म पूरी पलट जाती है। भाई इस कंपनी में मौत का तांडव हो रहा है, डायरेक्टर ने हमारे दिमाग के साथ खेला है। तो भाई साफ जाहिर है डायरेक्शन, एडिटिंग और स्क्रीन प्ले बहुत लाजवाब है और दिमाग चकराने वाली चीजें तो भरपूर है इसमें। तो अब आते हैं परफॉर्मेंस पे। हर एक एक्टर ने अपनी जान डाल दी है परफॉर्मेंस में, चाहे वो मेन लीड हो या सपोर्टिंग लीड, हर किसी का भरपूर कंट्रीब्यूशन है और इसी चीज की वजह से ये मूवी इतनी लाजवाब है। सबसे ज्यादा मजा किसी के परफॉर्मेंस में आया ना कर तो वो थी radhika apte और huma qureshi. इसका मतलब ये नहीं है कि rajkumar rao की परफॉर्मेंस मुझे बुरी लगी, नहीं बुरी नहीं लगी, लेकिन मैंने उन्हें इस कैरेक्टर में इतनी अच्छे परफॉर्मेंस के साथ ही एक्सपेक्ट किया था, तो इसीलिए। तो भाई अभी तक इस मास्टरपीस को नहीं देखा है ना अगर, तो जाओ देखो, netflix पे है, रिलीज हो चुकी है। काफी सारे लोगों ने तो अभी तक देख चुकी होगी, लेकिन जिन्होंने नहीं देखी है वो जल्दी जाओ जाके देखो, ऐसी चीजों को मिस नहीं करते। प्लीज सब्सक्राइब करके जरूर जाना, इतना प्यारा सा लाल बटन है, दबा दीजिए बेल आइकन के साथ। और मेरे वीडियो अच्छे लगे अगर तो प्लीज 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 शेयर करो और ग्रो करने में सपोर्ट करो मुझे। और इंस्टाग्राम हैंडल को मत भूलना, वहां पे भी काफी सारे शॉर्ट reviews आते हैं, तो फॉलो कर लो उसे भी।